प्यारे मित्रों नमस्कार। तो देखिए दोस्तों, आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि कई बार की जो टेक्निकल हेल्पर की जो एग्ज़ाम हुई थी उससे संबंधित जो उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन थे, जो उन क्वेश्चन पेपर को लेके आए हैं। हम आपको रोज़ का जो 25 क्वेश्चन कराएंगे, रोज़ आज 25 क्वेश्चन, फिर नेक्स्ट डे के लिए 25 क्वेश्चन, इस प्रकार से कराएंगे। ठीक है, चार दिन में एक पेपर आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसी प्रकार से बाकी जो पेपर बचे हुए हैं उनका सॉल्यूशन अब हम देंगे। इससे पहले हम सॉल्यूशन दे चुके हैं बहुत सारे पेपरों का। आप जो हमारा यूट्यूब चैनल है उसकी जो प्लेलिस्ट में जाकर आप वहाँ पे उन पेपरों को देख सकते हो। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, ये 25 तारीख का है और एग्ज़ाम जो टाइम है यानी पंद्रह बजकर तीस मिनट, यानी कि Third Shift का है। ठीक है, अब देखिए जो पहला क्वेश्चन आपके सामने, एक मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट का डिफ्लेक्टिंग टॉर्क खालिस्तान का सीधा अनुपाती होता है। ठीक है, मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट के बारे में बात की जाए यानी एमआई प्रकार की, तो सबसे पहली बात की जाए जो एमआई प्रकार का यंत्र होता है वो कौन सी वैद्युतिक राशि का मापन करता है, तो हम कह सकते हैं एसी और डीसी दोनों का। ठीक है, एसी का भी करता है, एसी व डीसी दोनों का करता है, हम कह सकते हैं। तो हम कह सकते हैं कि जो जो उसमें जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क है यानी टॉर्क यानी टी का मान, ठीक है, जो टॉर्क का मान होता है वो होता है दोस्तों धारा के वर्ग के समानुपाती। ठीक है, जो मूविंग आयरन प्रकार के एमआई प्रकार का जो यंत्र होता है उसमें डिफ्लेक्टिंग टॉर्क यानी टी का मान यानी धारा के वर्ग के समानुपाती होता है, यानी करंट का वर्ग के समानुपाती। ऑप्शन बी आपका दोस्तों इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, option B is the correct answer. इसी प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, देखिएगा, नीचे दिए गए कौन सा उपकरण एसी और डीसी दोनों में से एक वाटमीटर के रूप में कुशलतापूर्वक काम करता है। तो सबसे पहली बात की जाए एसी और डीसी दोनों को हम कह सकते हैं मापन कर सकता है, तो हम कह सकते हैं फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है आपको टैकोमीटर, डायनेमोमीटर, क्लैंप मीटर, पायरोमीटर या फिर रोटोमीटर। तो हम कह सकते हैं एसी और डीसी दोनों को मापन कर सकता है, वो होता है दोस्तों डायनामोमीटर प्रयोग किया जाएगा। यानी दोस्तों जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो होगा, ठीक है, ऑप्शन बी आपका दोस्तों इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। टैकोमीटर क्या होती क्या होता है कि जो मोटर की स्पीड को मापन करता है। ठीक है, पायरोमीटर उच्च तापमान को मापन मापन करता है। इस प्रकार से हम इसका यूज कर सकते हैं। इसी प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ऐसा विद्युत परिपथ जिसमें अनंत प्रतिरोध होता है एक खालिस्तान परिपथ कहलाते हैं। अब देखिए बात कर रहा है कि ऐसे परिपथ का हमें मालूम होना चाहिए जिसका प्रतिरोध क्या हो, अनंत हो। और हम कह सकते हैं जिसमें अगर प्रतिरोध का मान बहुत ज़्यादा होगा ना तो उसमें क्या होगा, ठीक है, तो जो चालकता होगी वो क्या होगी, शून्य होगी। तो वो होता है दोस्तों ओपन सर्किट होता है, यानी ओपन सर्किट, यानी ऑप्शन ए आपका दोस्तों इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बट यहाँ से दो चार क्वेश्चन ऐसे पुटअप होते हैं, देखिए हम देख सकते हैं यहाँ पे एक होता है ओपन सर्किट होता है, एक होता है शॉर्ट सर्किट भी होता है, एक होता है क्लोज सर्किट। तो हम कह सकते हैं ओपन सर्किट होता है उसका प्रतिरोध क्या होता है, अनंत।
और चालकता होती है दोस्तों उसकी शून्य। जबकि बात की जाए शॉर्ट सर्किट, तो शॉर्ट सर्किट में क्या होता है कि जो प्रतिरोध तो होता है शून्य और चालकता क्या होती है, अनंत होती है, इस प्रकार से। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैगर को खासतौर पर खालिस्तान को मापने के लिए डिजाइन किया जाता है। तो क्वेश्चन मैगर होता है ना, वो होता है दोस्तों उच्च प्रतिरोध के मान को मापन कर सकता है। जबकि बात की जाए अगर मान लीजिए कम मान का है तो हम कह सकते हैं केल्विन डबल ब्रिज का वहाँ पे प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन है कि मैगर को खास तौर पर खालिस्तान को मापने के लिए मापने के लिए डिजाइन किया जाता है। तो हम कह सकते हैं बहुत अधिक प्रतिरोध के लिए, बहुत कम प्रतिरोध, और डीसी मोटर पर ओवरलोड के लिए, पावर लाइन में ग्राउंड दोष के लिए, विभवांतर के लिए। तो हम कह सकते हैं मैगर को दोस्तों बहुत अधिक प्रतिरोध के लिए प्रयोग किया जाता है, यानी ऑप्शन दोस्तों ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समानांतर में जोड़े गए 10 ओम, 20 ओम और 40 ओम के रजिस्टरों का समतुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। ठीक है, समानांतर में जुड़े हुए तो हम कह सकते हैं कि जो, जो हमारा सूत्र होगा इसको सॉल्व करने के लिए वो सूत्र प्रयोग करेंगे हम। देखिए सूत्र इस प्रकार से होगा, वन अपॉन आर टी बराबर one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. ठीक है, इस हिसाब से होगा। जैसे हम इसमें मान रखेंगे, ठीक है, अब देखिए मान भी डायरेक्टली हम रख देते हैं, इसमें मान रखेंगे तो हम कह सकते हैं कि one upon R T, first जो मान है वन अपॉन दस प्लस वन अपॉन बीस प्लस वन अपॉन फोर्टी, इस प्रकार इनका लेसा लेंगे। दस, बीस और चालीस का लेसा कितना आएगा, तो चालीस आएगा। दस का चालीस में चार बार प्लस दो बार प्लस एक बार, चार दो छः एक सात बजे चालीस, यानी कि हम लिख सकते हैं कि चालीस बटे सात, सात का भाग जैसे हम चालीस में देंगे, इसको इस प्रकार से डिवाइडेड करेंगे तो हम कह सकते हैं पाँच पॉइंट इकहत्तर ओम आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन में दिया हुआ है। ऑप्शन सी आपका दोस्तों इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉन्स्टेंटन और मैग्नीन एलॉय का इस्तेमाल मल्टीप्लायरों में मानक रजिस्टर बनाने में किया जाता है क्योंकि ये खालिस्तान होता है। तो हम कह सकते हैं ऑप्शन दे रखा है किफ़ायती होता है, उच्च थर्मो इलेक्ट्रिक ईएमएफ वाला होता है, निम्न ताप गुणांक वाला होता है, उच्च चालकता वाला होता है, या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसमें दो चीज़ दे रखी है, कॉन्स्टेंट के लिए और मैग्नीन अलॉय। तो ये दोस्तों देखो हम कह सकते हैं तीन प्रकार से डिवाइड कर सकते हैं। एक होता है पीटीसी यानी पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट यानी धनात्मक ताप गुणांक वाले पदार्थ होता है, एक होता है ऋणात्मक, एक होता है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाले, ठीक है, यानी जेड टी सी जिनको कह सकते हैं। तो जो मैग्नीन एलॉय है या हम कह सकते हैं यूरिया का, ये क्या होता है, इनका तापमान पर नगण्य प्रभाव होता है। तो हम कह सकते हैं ये निम्न ताप गुणांक वाले पदार्थ होते हैं। ठीक है, यानी ऑप्शन आपका दोस्तों इसमें सी ऑप्शन दोस्तों इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान में अत्यधिक प्रतिरोधों को मापने के लिए इस्तेमाल होने वाला एक उपकरण है जिसे बिजली के केबलों का इंसुलेशन का मान ज्ञात किया जा सकता है। जो इंसुलेशन का मान ज्ञात करने के लिए हम कह सकते हैं, इंसुलेशन का मान ज्ञात करने के लिए दोस्तों इसमें बिल्कुल आपको जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा मेगाओमीटर। मेगाओमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है? इंसुलेशन का मान निर्धारित करने के लिए या उसका मापन करने के लिए, ठीक है। यानी ऑप्शन बी दोस्तों इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोटेंशियल ट्रांसफार्मर को खालिस्तान ट्रांसफार्मर भी कहा जाता है। पोटेंशियल ट्रांसफार्मर यानी हम कह सकते हैं विभव ट्रांसफार्मर या इसको हम कह सकते हैं वोल्टेज ट्रांसफार्मर भी कह सकते हैं। पोटेंशियल ट्रांसफार्मर क्या, इसकी जो इंपॉर्टेंट बातें क्या होती हैं कि इसमें जो पोटेंशियल ट्रांसफार्मर है इसमें क्या होता है कि ये वोल्टेज स्टेप अप होता है, लेकिन हम कह सकते हैं कि ये एक वोल्टेज स्टेप डाउन और करंट स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है, ठीक है। तो यानी हम कह सकते हैं कि जो पोटेंशियल ट्रांसफार्मर को हम खालिस्तान ट्रांसफार्मर माना जा सकता है, तो हम कह सकते हैं वोल्टेज ट्रांसफार्मर इसको भी कह सकते हैं, यानी वोल्टेज के जो मान है बहुत ज़्यादा वोल्टेज मान को मापन कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर किसी सर्किट का पावर फैक्टर यूनिटी है तो इसका रिएक्टिव पावर, अगर किसी सर्किट का पावर फैक्टर यूनिटी है तो इसका रिएक्टिव पावर कितना होगा? तो हम कह सकते हैं दोस्तों जो इसका रिएक्टिव पावर होगा वो होगा दोस्तों शून्य होगा, ठीक है। रिएक्टिव पावर क्या होगा? शून्य होगा, क्योंकि पावर फैक्टर यूनिटी है, ठीक है। तो यानी ऑप्शन ए आपका दोस्तों इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, गर्म करने के लिए बिजली के स्टोव में इस्तेमाल होने वाला बेस मटेरियल खालिस्तान है। मान लीजिए हम किसी भी द्रव पदार्थ को गर्म कर रहे हैं तो जो उसमें बेस मटेरियल होगा वो किस प्रकार का होगा? ऑप्शन दे रखे हैं एस्बेस्टस का, माइका का, नाइक्रोम का, बैकेलाइट या फिर पोर्सलिन। तो दोस्तों जो किसी भी द्रव पदार्थ को गर्म करने के लिए उसमें जो प्रयुक्त किया जाता है वो होता है नाइक्रोम की स्प्रिंग होती है, ठीक है। नाइक्रोम क्या होता है, या हम, हम कह सकते हैं कि नाइक्रोम में क्या होता है, निकिल अस्सी परसेंट होता है, अस्सी परसेंट तो क्या होता है निकिल, जबकि बात की जाए बीस परसेंट क्या होता है क्रोमियम। इस प्रकार से इसका मिश्रण करके ये पदार्थ बनाया जाता है, ठीक है, नाइक्रोम का। यानी ऑप्शन दोस्तों जो डी ऑप्शन आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी नाइक्रोम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर कोई पंखा भनभनाहट की आवाज़ के साथ चलता है तो खालिस्तान की वजह से हो सकता है। अगर मान लीजिए कोई पंखा कुछ ज़्यादा आवाज़ कर रहा है तो हम कह सकते हैं क्या हो सकता है, जो उसके दोष होंगे, इंपॉर्टेंट दोष होंगे, आपको ऑप्शन में दे रखे हैं कैपेसिटर शॉर्ट होना, ब्रुश खराब होने, दोषपूर्ण वाइंडिंग, सॉफ्ट मुड़ जाने और पंखे की पत्तियाँ खराब हो जाने। ये क्या है, इंपॉर्टेंट दोष दे रखे हैं। अब इसमें पहचानना क्या है कि भनभनाहट आवाज़ किस कारण से हो रही है वो पहचानना है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि ब्रुश खराब होने की वजह से क्या करता है, वो भनभनाहट की आवाज़ करता है, यानी ऑप्शन बी इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
पंखे में कैपेसिटर का क्या प्रयोजन है? देखिए पंखे में जो कैपेसिटर है ना, हम कह सकते हैं कैपेसिटर को इंडक्टर, वो सॉरी संधारित्र कह सकते हैं। संधारित्र का प्रयोग क्यों किया जाता है? देखिए ऑप्शन दे रखे हैं, रफ्तार को बढ़ाने के लिए, गड़बड़ी उत्पन्न होने पर पंखे को बचाने के लिए, रफ्तार को नियंत्रित करने के लिए, फेज शिफ्ट देने के लिए, इन सब के लिए। अब देखिए जो इंपॉर्टेंट जो कार्य है, हम कह सकते हैं जो पंखे में जो कैपेसिटर होता है वो क्या करता है, फेज शिफ्ट करता है, यानी एक फेज को दो फेज में डिवाइडेड करता है। ठीक है, हम कह सकते हैं जो सिंगल फेज मोटर होती है वो क्या होती है, सेल्फ स्टार्ट नहीं होती, बट उनको सेल्फ स्टार्ट बनाने के लिए एक फेज को दो फेज में विभक्त करना बहुत ज़रूरी होता है, और जिसके लिए हम यूज़ करते हैं कैपेसिटर यानी संधारित्र का। ठीक है, तो ऑप्शन सी इसमें दोस्तों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, C option is the correct answer. Next है, डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ को किसी वस्तु के नमूने की मोटाई से खालिस्तान को विभाजित करके गणना की जाती है। तो हम कह सकते हैं डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ की बात की जा रही है, तो हम कह सकते हैं इसमें पिक वोल्टेज ऑप्शन दे रखा है, या फिर peak inverse voltage, barrier voltage, breakdown voltage, high voltage. तो ऑप्शन सी इसमें दोस्तों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, option C is the correct answer. Next है, खालिस्तान का इस्तेमाल आमतौर पर डीसी उपकरणों के शंट के लिए किया जाता है। तो दोस्तों जो डीसी उपकरणों के शंट के लिए प्रयोग किया जाता है वो होता है दोस्तों मैग्नीन, यानी इसमें मैगानीन लिख रखा है, यानी ऑप्शन डी आपका दोस्तों इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option D is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट है, कम्यूटेटर सेगमेंट के बीच, ठीक है, कम्यूटेटर सेगमेंट के बीच इस्तेमाल होने वाला इंसुलेटिंग मटेरियल खालिस्तान होता है। कम्यूटेटर सेगमेंट के बीच जो पदार्थ भरा जाता है वो किस टाइप का होता है या कौन सा होता है, हम कह सकते हैं कि वो वार्निश होता है या फिर एम्पायर क्लॉथ होता है या फिर प्लास्टिक होता है या माइका या फिर फिल्म पेपर। तो दोस्तों इसमें जो करेक्ट आंसर होगा, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। ठीक है, ऑप्शन बी इसमें दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि माइका का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, फ्लेमिंग का दाएँ हाथ का नियम खालिस्तान की दिशा पहचान करने में इस्तेमाल किया जाता है। फ्लेमिंग का दाएँ हाथ का नियम, देखो फ्लेमिंग का दाएँ हाथ के नियम में क्या होता है कि अंगूठा क्या करता है, चालक की दिशा को, अंगूठा चालक की दिशा, प्रथम उंगली चुंबकीय फ्लक्स की दिशा, जबकि जो मध्यम उंगली होती है वो उत्पन्न विद्युत वाहक की दिशा को प्रदर्शित करता है, यानी उत्पन्न ईएमएफ की दिशा को प्रदर्शित करता है, जो कि ऑप्शन हमें दिया हुआ है कि ऑप्शन डी उत्पन्न ईएमएफ की दिशा है, ऑप्शन डी आपका दोस्तों इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, जो फ्लेमिंग का दाएँ हाथ का नियम है इसका उपयोग हम जनित्र में कर सकते हैं, जबकि बाएं हाथ के नियम की बात की जाए तो वो प्रयोग किया जाएगा मोटर के अंतर्गत। ठीक है, ऑप्शन डी इसमें दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, 230 वोल्ट पावर सप्लाई वोल्टेज और 100 ओम की सीरीज में समानांतर प्रतिरोध वाले सर्किट के लिए आवश्यक कुल करंट कितना होगा। ठीक है, कुल करंट यानी आईटी, टोटल करंट पूछ रहा है, आईटी बराबर वी बटा आर टी हम कह सकते हैं। वोल्टेज का मान कितना दे रखा है, वोल्टेज का मान 230, प्रतिरोध मान 100 ओम। ठीक है, 100 का भाग इसमें कितना हो जाएगा, यानी 2.3 बार, यानी ऑप्शन दोस्तों इसमें ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन बी, ऑप्शन बी इसमें दोस्तों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
Option B is the correct answer. ठीक है, इस प्रकार से आप सॉल्व कर लीजिएगा, बिल्कुल सिंपल से सूत्र लगाना है, आई बराबर वी बटा आर। नेक्स्ट है, हाफ वेव रेक्टिफायर में कितने डायोड इस्तेमाल किए जाते हैं? हाफ वेव रेक्टिफायर है ना, उसमें कितने डायोड का उपयोग किया जाता है? हम कह सकते हैं हाफ वेव के लिए एक रेक्टिफायर, फुल वेव के लिए दो रेक्टिफायर, जबकि ब्रिज या सेतु दस्तकारी की बात की जाए तो उसके लिए चार रेक्टिफायर का उपयोग किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैसे जैसे डीसी मोटर की रफ्तार बढ़ती है, रफ्तार बढ़ती है तो प्रेरित वोल्टेज क्या होगी? जैसे जैसे डीसी मोटर की रफ्तार बढ़ेगी दोस्तों प्रेरित वोल्टेज भी क्या होगी? बढ़ेगी। यानी ऑप्शन ए इसमें दोस्तों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा जनरेटर कोई अवशिष्ट चुंबकत्व नहीं होने पर भी वोल्टेज को बढ़ा सकता है? अगर मान लीजिए ऐसा कोई अगर जनरेटर है जिसमें अगर अवशिष्ट चुंबकत्व नहीं भी हो तो भी वोल्टेज बढ़ा सकता है, तो वो होगा दोस्तों, देखिए ऑप्शन दे रखा है सीरीज जनित्र, शंट जनित्र, कंपाउंड जनित्र और सेपरेटली एक्साइटेड जनित्र या इन सब। तो हम कह सकते हैं सेपरेटली एक्साइटेड जनित्र, यानी ऑप्शन डी दोस्तों इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option D is the correct answer. ठीक है, स्वयं उत्तेजित जनित्र होगा। अब देखिए नेक्स्ट है, उच्च आवृत्तियों पर सबसे बेहतर कार्य करने वाले बाईपास कैपेसिटर संधारित्र का प्रकार है। तो हम कह सकते हैं जो उच्च आवृत्ति है उस पर बेहतर कार्य करने के लिए दोस्तों हम सिरेमिक कैपेसिटर का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, ऑप्शन सी दोस्तों इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी सिरेमिक टाइप का कैपेसिटर का प्रयोग कर सकते हैं उच्च आवृत्तियों के लिए। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से किस कैपेसिटर का जीवन काल अपेक्षाकृत कम होता है? किस कैपेसिटर का जीवन काल अपेक्षाकृत कम होता है? तो हम कह सकते हैं दोस्तों जो इसमें करेक्ट आंसर होगा वो होगा दोस्तों इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर। इसका क्या होता है? जीवन काल अपेक्षाकृत कम होता है। ठीक है, ऑप्शन ई इसमें दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कैपेसिटर की प्लेटों पर आवेश, आवेश यानी क्यू खालिस्तान व्यंजक द्वारा निरूपित किया जाता है, तो हम कह सकते हैं क्यू बराबर सी इंटू वी के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट है, बिना लोड पर डीसी सीरीज मोटर की चाल खालिस्तान होगी। अगर मान लीजिए डीसी सीरीज मोटर पर अगर लोड नहीं होगा तो हम कह सकते हैं उसकी जो चाल होगी, देखो ऑप्शन दे रखा है शून्य, छत्तीस सौ आर पी एम, चार हज़ार आर पी एम, तीन हज़ार आर पी एम, अनंत होगी, यानी बहुत ही ज़्यादा होगी। ठीक है, यानी दोस्तों आपका ई ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनुनादी आवृत्ति पर प्रेरक प्रतिबाधा मान खालिस्तान के समान होता है। अनुनादी आवृत्ति पर प्रेरक प्रतिबाधा मान खालिस्तान के समान होता है, तो हम कह सकते हैं दोस्तों इसमें जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा, देखिए ऑप्शन देखते हैं। सबसे पहले एक तो होता है परिपथ का प्रतिरोध के मान कुंडली का प्रतिक्रिया और परिपथ की प्रतिबाधा, कैपेसिटर की प्रतिक्रिया, कुंडली की चालकता। दोस्तों इसमें जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा कैपेसिटर की प्रतिक्रिया के समान होगा, ठीक है, यानी ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो पसंद आए दोस्तों लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।